Hello everybody, I am CS ISHIKA AGRAWAL and आज की क्लास में हम हमारा टॉपिक नंबर 11 कंटिन्यू करने वाले हैं which is logical Venn diagram. कल की क्लास में हमने logical venn diagram स्टार्ट किया था, जिसमें मैंने आप लोगों को कुछ बेसिक कंसेप्ट समझाए थे कि logical venn diagram होता क्या है और इसे किस तरह से बनाया जाता है। तो कल की क्लास में मैंने आप लोग को एग्जाम्पल दिया था कि जब आपको किसी डेटा को पिक्टोरिकल फॉर्म में ऐसे सर्कल के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना रहता है, उसे हम बोलते हैं logical venn diagram. जैसे अगर आपको ये कुछ गर्ल्स का, सॉरी, अगर आपको ये कुछ गर्ल्स का नाम दिया हुआ है और बॉयज का नाम दिया हुआ है, उसको रिप्रेजेंट करना है तो आप कैसे बनाओगे? गर्ल्स और बॉयज के आपस में के बीच में कोई रिलेशन नहीं है, मतलब गर्ल्स का अलग सर्कल बनेगा, बॉयज का अलग सर्कल बनेगा। तो ये हमारा गर्ल्स का सर्कल बन गया, ये हमारा बॉयज का सर्कल बन गया, और बॉयज के सारे नाम हमने बॉयज वाले सर्कल में डाल दिए, गर्ल्स के सारे नाम हम गर्ल्स वाले सर्कल में डाल देंगे। फिर हमने थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड में गए थे, जिसमें Tanu please stop presenting, okay ठीक है, हम्म, चलिए। तो फिर कल की क्लास में हमने देखा था कि अगर मान के चलो मेरे पास कुछ बच्चों का डेटा है और उसमें मेरे को पता चला कुछ बच्चों को पिज्जा पसंद है, कुछ बच्चों को मोमोज पसंद है और कुछ बच्चों को दोनों पसंद है। तो यहाँ पिज्जा और मोमोज के बीच में थोड़ा रिलेशन है। क्यों? क्योंकि ऐसा हो सकता है कुछ बच्चों को सिर्फ पिज्जा पसंद है, मोमोज पसंद ही नहीं है, और ऐसा हो सकता है कुछ बच्चों को सिर्फ मोमोज पसंद है, पिज्जा पसंद ही नहीं है, और ऐसा भी हो सकता है कि कुछ बच्चों को दोनों पसंद है। तो इसका जो डायग्राम बनेगा मैम वो बनेगा ऐसा, कैसा? पिज्जा का ये वाला सर्कल, मोमोज का ये वाला सर्कल, और दोनों का कुछ कॉमन पार्ट होगा, मतलब दोनों के बीच में थोड़ा बहुत रिलेशन है। कुछ पार्ट सिर्फ पिज्जा वाला है, जो जिन लोगों को सिर्फ पिज्जा पसंद है, कुछ पार्ट सिर्फ मोमोज वाला है, और कुछ पार्ट है दोनों का, ठीक है। फिर इस, इस एग्जाम्पल को हमने एक लेवल और ऊपर लेके गए थे और थोड़ा और डिफिकल्ट करते हुए अब मैम हमने तीन कैटेगरी डाल दी, तीन कैटेगरी डाल दी कि कुछ बच्चों को सिर्फ पिज्जा पसंद है, कुछ बच्चों को सिर्फ मोमोज पसंद है, कुछ बच्चों को सिर्फ पास्ता पसंद है। यहाँ तीन कैटेगरी आ गई, एक और पास्ता की कैटेगरी जुड़ गई। अब कुछ बच्चों को हो सकता है पिज्जा मोमोज पसंद है, कुछ बच्चों को मोमोज पास्ता, और कुछ बच्चों को पिज्जा पास्ता, और ऐसा भी हो सकता है कि कुछ बच्चों को तीनों पसंद है। तो इसलिए हमारा यहाँ बस बन जाएगा कि एक सर्कल, ये रेड वाला सर्कल पिज्जा का सर्कल है, ये ग्रीन वाला सर्कल मोमोज का सर्कल है, और ये ब्लू वाला सर्कल पास्ता का सर्कल है। तो मैम यहाँ तीनों के बीच में थोड़ा बहुत रिलेशन है, मतलब ये रेड वाले सर्कल और ग्रीन वाले सर्कल के बीच में थोड़ा बहुत रिलेशन है। सिमिलरली ये ग्रीन वाले सर्कल और ये ब्लू वाले सर्कल के बीच में ये वाला थोड़ा बहुत रिलेशन है। सिमिलरली ये ब्लू वाले सर्कल और ये रेड वाले सर्कल के बीच में थोड़ा बहुत रिलेशन है, और ये जो बीच वाला पार्ट है ये तीनों, तीनों का कॉमन है, तो इसे हम बोलते हैं तीनों के बीच में थोड़ा बहुत रिलेशन है। तो ये हमने कुछ एग्जाम्पल्स देखे थे समझने के लिए कि logical venn diagram होता क्या है, किस तरह से बनता है। अब आज हम हमारे बुक से काफी सारे एग्जाम्पल समझने वाले हैं कि logical venn diagram हम बनाते कैसे हैं, कैसे दिमाग लगाते हैं, क्या सोच के बनाते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ, this is our topic number 11 which is logical Venn diagram. Starting में लिखा हुआ है यहाँ पर कि मैम वेन डायग्राम क्या होता है। मैंने आपको बताया जब हम किसी डेटा को ऐसे सर्कल फॉर्म में, पिक्टोरिकल फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं तो दैट इज वेन डायग्राम, ठीक है।
बदमाशी नहीं करो चैट बॉक्स में, अभी पढ़ाई में ध्यान दो, पढ़ाई में ध्यान दो, अभी चैट बॉक्स में बदमाशी नहीं, जब मैं क्वेश्चन पूछूँगी तो आंसर बताना, ठीक है, बातचीत में ध्यान नहीं, पढ़ाई में ध्यान दो। चलो, Venn diagram is a diagram representing mathematical logical sets pictorially as circle और क्लोज कर्व। जब हम ऐसे सर्कल और क्लोज कर्व के फॉर्म में जब हम किसी डेटा को रिप्रेजेंट करते हैं तो उसे हम बोलते हैं logical venn diagram, ठीक है। चलिए अब मैम आपको जो डेटा दिया हुआ है, ऐसा हो सकता है कि दो डेटा के बीच में कंप्लीट रिलेशन है, या ऐसा भी हो सकता है कि दो डेटा के बीच में थोड़ा बहुत रिलेशन है, या ऐसा भी हो सकता है कि दो डेटा के बीच में कोई रिलेशन नहीं है। क्या मैम क्या बोल दिया, बिल्कुल समझ में नहीं आया। चलो एग्जाम्पल के साथ समझते हैं, चलो एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। अब अगर मैं आपको बोलूं कि मैम पेन, एक सेकेंड, मैं आपको बोलूं मैम पेन और पेंसिल, एक मैम मैंने बोला पेन और एक मैम मैंने बोला पेंसिल, तो क्या यहाँ पेंसिल और पेन के बीच में रिलेशन है? The answer is no. क्यों? क्योंकि पेन अलग होती है, पेंसिल अलग होती है। This is pen, this is pencil. क्या पेंसिल पेन होती है? The answer is no. क्या, क्या पेन पेंसिल होती है? The answer is no. दोनों अलग अलग होते हैं भैया, पेन अलग होती है, पेंसिल अलग होती है। इसीलिए अगर मैं बोलूं कि इसका वेन डायग्राम बनाओ तो कैसे बनाओगे? अगर मैं बोलूं पेन और पेंसिल का वेन डायग्राम बनाओ तो बिल्कुल अलग अलग सर्कल बनेगा मैम। ये पेन का सर्कल बन जाएगा और ये पेंसिल का सर्कल बन जाएगा, ये पेन का सर्कल बन गया और ये पेंसिल का सर्कल बन गया। क्यों? क्योंकि मैडम पेन अलग होती है, पेंसिल अलग होती है, ऐसा कोई पेन, पेन पेंसिल नहीं होता और ऐसा कोई पेंसिल पेन नहीं होता। इसीलिए अगर मैं पेन और पेंसिल का आपको वेन डायग्राम बनाने बोलूं तो इसके दो सेपरेट सर्कल बनेंगे। क्यों मैम? क्योंकि इनके बीच में there are, there is no relation, there is ma'am, there is no relation between pen and pencil. तो जब कोई रिलेशन नहीं होता है मैम, दो डेटा के बीच में कोई रिलेशन नहीं होता है, तो उसका दो सेपरेट वेन डायग्राम बनता है, दो सेपरेट सर्कल बनता है, दो सेपरेट गोला बनेगा। अब इस एग्जाम्पल को अपन थोड़ा एक्सटेंड करते हैं। कैसे? अब मान के चलो मैं बात कर रही हूं, मैं बात कर रही हूं मैम मैंगो, मैंने एक डेटा बोला मैंगो और दूसरा वर्ड मैंने बोला फ्रूट, तो क्या दोनों के बीच में रिलेशन है? क्या दोनों के बीच में रिलेशन है? मैंगो और फ्रूट। आप बोलोगे मैम सिर्फ आप खाने की चीजों का एग्जाम्पल क्यों देते हो? मेरे माइंड में वही सब चलता रहता है, सिर्फ खाने की चीज आती रहती है, इसीलिए मैं खाने का एग्जाम्पल देती हूँ, ठीक है। तो फिर मैंगो सुन के किसी किसी के मुंह में पानी आ गया होगा, तो I am not जिम्मेदार फॉर that, ठीक है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि मैम मैंगो और फ्रूट के बीच में कोई रिलेशन है क्या, तो आप लोग क्या बोलोगे? हाँ मैम है, मैंगो फ्रूट होता है ना, mango is a type of fruit.
और मैं बोलूंगी क्या सारे मैंगो फ्रूट होते हैं? आप लोग बोलेंगे यस मैम, यस मैम, सारे मैंगो फ्रूट होते हैं। बट मैं आपसे पूछूंगी दूसरा, क्या सारे फ्रूट मैंगो होते हैं क्या? तो आप बोलोगे नहीं नहीं मैम, सारे फ्रूट मैंगो थोड़ी होते हैं, फ्रूट में तो और भी आते हैं, बनाना, ग्रेप्स, एप्पल, बहुत सारे फ्रूट होते हैं मैम, बहुत सारे फ्रूट होते हैं, सिर्फ मैंगो ही थोड़ी फ्रूट होता है। सो, अगर मैं इसका वेन डायग्राम आपको बनाने बोलूं तो मैम यहाँ कैसा डायग्राम बनेगा? यहाँ mango is completely related to fruit, मतलब सारे मैंगो एप्पल होते हैं, तो सॉरी सारे मैंगो फ्रूट होते हैं। तो मैम अगर मैं बोलूं कि ये फ्रूट का सर्कल है, मैम अगर मैं बोलूं कि ये रेड वाला सर्कल फ्रूट का सर्कल है, तो मैंगो का सर्कल कहाँ आएगा? मैंगो का सर्कल कहीं ना कहीं अंदर आएगा, फ्रूट के अंदर आएगा, क्योंकि मैंगो एक तरह का फ्रूट ही है ना। So mango is completely related to fruit. तो मैंगो का सर्कल मैम ऐसा बन जाएगा, यहां पर छोटा सा बन जाएगा, ये बन जाएगा हमारा मैंगो का circle, which means which means mango is completely related to fruit. क्यों? क्योंकि सारे मैंगो फ्रूट होते हैं पर सारे फ्रूट मैंगो नहीं होते। तो इसलिए ये वाले जो फ्रूट्स हैं, कौन से? देखो ये वाले जो फ्रूट्स हैं, ये वाले, ये फ्रूट्स तो हैं पर मैंगो नहीं है। तो हो सकता है ये एप्पल होंगे, एप्पल होंगे, ग्रेप्स होंगे, गवावा होंगे, बहुत सारे होंगे जो भी, तो बहुत सारे फ्रूट होंगे। लेकिन ये वाला जो सर्कल है मैम, ये मैंगो का सर्कल है और मैंगो का सर्कल फ्रूट के सर्कल के अंदर आ रहा है, क्योंकि mango is a type of fruit, mango is completely related to fruit. तो ये होता है हमारा दूसरा सिनेरियो, जब मैडम कंप्लीट रिलेशन होता है ना, जब कंप्लीट रिलेशन होता है ना, कंप्लीट रिलेशन, तो ऐसे एक गोला दूसरे गोले के अंदर बनता है, क्योंकि ये इससे कंप्लीटली रिलेटेड है। और जब नो रिलेशन होता है मैडम, नो रिलेशन, बिल्कुल कोई भी रिलेशन नहीं है, तो ऐसे दो अलग अलग गोले बनते हैं, क्योंकि दोनों के बीच में कोई रिलेशन ही नहीं है। लेकिन अगर मैम एक गोला दूसरे गोले से कंप्लीटली रिलेटेड होता है तो वो उसके अंदर बनेगा। ठीक है, तो आप लोग को समझ में आ गया होगा कि मैंगो का गोला फ्रूट के गोले के अंदर बनेगा। अब एक और एग्जाम्पल लेते हैं, third third example madam, third example दे दो, दे दो, चलो ले लो। तीसरा एग्जाम्पल है मैम, तीसरा एग्जाम्पल है आ, आ, तीसरा एग्जाम्पल लेते हैं हम, girls and girls and students.
अब अगर मैं आपको बोलूं, तीसरा एग्जाम्पल है गर्ल्स और स्टूडेंट्स, तो आप लोग को बताना है गर्ल्स और स्टूडेंट्स के बीच में क्या रिलेशन है। मैडम और सर लोग ध्यान से सोचना, क्या सारी गर्ल्स स्टूडेंट होंगी जरूरी है क्या? सारी लड़कियां पढ़ाई कर रही होंगी जरूरी है क्या? सारी गर्ल्स स्टूडेंट होंगी जरूरी है क्या? आंसर इज नो। विपिन बोल रहे हैं नो, नैन्सी बोल रही है नो, प्रियांशी बोल रही है नो। नहीं, जरूरी नहीं है। ऐसा हो भी सकता है मैडम कि कुछ लड़कियां स्टूडेंट्स हैं और ऐसा हो भी सकता है मैडम कि कुछ लड़कियां स्टूडेंट नहीं हैं, ठीक है। और अगर हम स्टूडेंट की बात करें तो ऐसा हो सकता है कुछ स्टूडेंट लड़कियां होंगी और ऐसा भी हो सकता है कि कुछ स्टूडेंट लड़कियां नहीं होंगी, लड़के होंगे। स्टूडेंट तो कोई भी हो सकता है ना, लड़कियां लड़के, जरूरी थोड़ी है कि सिर्फ लड़कियां ही स्टूडेंट होंगी। तो मैडम, मैडम इसका सर्कल कैसे बनेगा? इसका सर्कल ऐसे बनेगा कि ये गर्ल्स का सर्कल बनेगा, तो कुछ गर्ल्स ऐसा हो सकते हैं स्टूडेंट हैं और कुछ गर्ल्स स्टूडेंट नहीं है, तो स्टूडेंट का सर्कल बन जाएगा मैम ऐसा। तो ये वाली जो स्टूडेंट हो जाएंगी, ये वाली, ये ऐसी स्टूडेंट्स हैं जो गर्ल नहीं है, मतलब बॉयज हैं। और ये वाली जो गर्ल्स हैं, ये वाली जो गर्ल्स हैं, थोड़ा सा शेडिंग ऊपर नीचे हो गया है, एडजस्ट कर लेना। ये वाली जो गर्ल्स हैं ये स्टूडेंट्स नहीं है, ठीक है। और मैडम ये जो कॉमन पार्ट है ना दोनों का, ये वाला ग्रीन वाला पार्ट, ये जो कॉमन पार्ट है ना दोनों का, ये ऐसी लड़कियां हैं जो स्टूडेंट भी हैं। तो ये देखो, ये गर्ल भी हैं प्लस स्टूडेंट भी हैं। तो ये देखो, ये गर्ल वाले कॉलम के अंदर भी आ रहा है, गर्ल वाले गोला के अंदर भी आ रहा है, लड़की वाले गोला के अंदर भी आ रहा है और स्टूडेंट वाले गोला के अंदर भी आ रहा है। तो ये वाला जो पार्ट है ये दोनों में कॉमन है, मतलब ये लोग लड़की भी हैं और स्टूडेंट भी हैं। और ये वाला जो है ये लोग लड़की हैं पर स्टूडेंट नहीं है, ये वाला जो है ये लोग स्टूडेंट है पर लड़की नहीं है। तो ये जो हमारा गोला बनता है, इस टाइप का जो हमारा सर्कल बनता है, इसको हम बोलते हैं there is some relation, there is some relation between both the data. There is some relation between girls and students. Complete relation भी नहीं है, क्योंकि अगर कंप्लीट रिलेशन होता तो एक गोला दूसरे गोले के अंदर आ जाता। और बिल्कुल ऐसा भी नहीं है कि कुछ भी रिलेशन नहीं है, कुछ भी रिलेशन नहीं होता तो अलग-अलग गोला बन जाता। लेकिन जब सम रिलेशन होता है ना तो वो थोड़ा सा ओवरलैप हो जाता है, मतलब सिर्फ कुछ पार्ट ऐसा होगा जो ओवरलैप करेगा। समझ में आया सबको? क्रिस्टल क्लियर, तीन concept crystal clear, all relation, complete relation, no relation, some relation, crystal clear everybody. चलिए अब अगर आप ये समझ गए होंगे ना तो आप वेन डायग्राम के क्वेश्चन ना ऐसे बाएं हाथ से कर लेंगे, ऐसे बाएं हाथ से कर लेंगे। और वेन डायग्राम के क्वेश्चन करने से पहले हम वेन डायग्राम के एग्जाम्पल करेंगे। आराम से समझ समझ के करना बन जाएगा आप लोग को, अगर आप अभी तक का जो कंसेप्ट है उसको समझ गए होंगे तो। चलिए अब देखिए, जस्ट अ सेकेंड।
हम्म, अब देखिए, अब देखिए आपको पूछ रहा है, तीन डेटा दिया हुआ है, डॉग, काउ और हॉर्स। तो तीनों के बीच में क्या रिलेशन है? डॉग, काउ और हॉर्स के बीच में क्या रिलेशन है? द आंसर इज तीनों एनिमल तो है, तीनों एनिमल है प्रियांशी, लेकिन मैं एनिमल के साथ रिलेशन नहीं पूछी हूँ। मैं पूछी हूँ क्या डॉग और काउ का आपस में कोई रिलेशन है? क्या ऐसे कोई डॉग होते हैं क्या जो काउ भी है? मिक्सचर होता है क्या, आधा काउ आधा dog? The answer is no. Dog अलग होते हैं भैया, काउ अलग होते हैं भैया, और हॉर्स अलग होते हैं। क्या ऐसा कोई हॉर्स होता है जो काउ भी होता है, या ऐसा कोई काउ होता है जो हॉर्स भी होता है? The answer is no, no. तो मैडम ये डॉग का गोला अलग बनेगा, काउ का गोला अलग बनेगा और हॉर्स का गोला अलग बनेगा। तीनों में ओवरलैपिंग नहीं होगी। क्यों? क्योंकि तीनों में there is no relation, there is no relation between all three. ऐसा कोई डॉग काउ नहीं होता, ओवरलैप नहीं करेगा। डॉग एक अलग प्रजाति है, काउ एक अलग प्रजाति है, हॉर्स एक अलग प्रजाति है, तो तीनों का तीन सेपरेट गोला बन जाएगा। Clear, crystal clear, there is no relation, separate circle. Very good. चलिए आगे बढ़ते हैं, दूसरा एग्जाम्पल। दूसरा एग्जाम्पल अगर मैं आपको कहूं, एक एग्जाम्पल मैं आपको देती हूं, जस्ट अ सेकेंड। वीक, ये एग्जाम्पल बुक में नहीं है, मैं अपने मन से दे रही हूँ, कॉपी में लिख लेना। वीक, डे, रेदर से day, day, week and year. अगर मैं आपको बोलूं कि आप वीक, डे और ईयर का वेन डायग्राम बनाओ तो कैसा बनेगा? क्या यहाँ कैसा रिलेशन है? यहाँ पर कैसा रिलेशन है? नो रिलेशन है,
गोलों के अंदर गोला गोला।
गोले के अंदर गोला। वेरी गुड। अब है प्लीज चैट बॉक्स में बताना आंसर। ओके, तो यहाँ पर मैम नो रिलेशन है कि सम रिलेशन है कि ऑल रिलेशन है कि कंप्लीट रिलेशन है? कंप्लीट रिलेशन है कि नो रिलेशन है कि सम रिलेशन है? The answer is complete relation है। आकांक्षा बोल रही है, वेरी गुड। क्यों मैडम? क्योंकि हमें पता है ना, सात दिन मिलकर के एक हफ्ता बनाते हैं और बावन हफ्ते मिलकर के एक साल बनाते हैं। तो मैम अगर मैं कहूं ये डे है तो अलग-अलग डे मिलकर के वीक बनाते हैं, तो बहुत सारे डे मिलकर के मैम वीक बनाएँगे और बहुत सारे वीक मिलकर के ईयर बनाएँगे, तो ये बन जाएगा हमारा, बहुत ज्यादा बड़ा बन गया ना, तो ये बन जाएगा मैम हमारा ईयर का। समझ में आया क्या? ये बन जाएगा मैम हमारा डे, वीक और ईयर का वेन डायग्राम। आई होप आप लोग को समझ में आ रहा है कैसे, क्योंकि day is completely related to week, week is completely related to year, इसीलिए यहाँ बनेगा गोले के अंदर गोले के अंदर गोला। वो देखे हो ना इंसेप्शन, सपने के अंदर सपने के अंदर सपना, कोई देखा है यहाँ इंसेप्शन?
ठीक है, कुछ देखा है, अंकुश भी देखा है, ओके, निधि भी देखी है, चलिए
मैम डॉग मैंने नहीं देखा डॉग का वो हॉर्स वाला छूट गया मेरा।
अच्छा ठीक है, बैकअप देख लेना, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा कि डे क्या होता है, डे मिलकर के आपस में वीक बनाते हैं, वीक मिलकर के आपस में पूरा साल बनाते हैं, 52 वीक्स मिलकर के पूरा साल बनाते हैं।
मैम।
इसीलिए यहाँ पर क्या हो रहा है कि डे कंप्लीटली रिलेटेड है वीक से, इसलिए डे का गोला वीक के गोले के अंदर आया और वीक का गोला ईयर के गोले के अंदर आएगा। समझ में आया क्या? अब इसका एक और एग्जाम्पल देती हूँ मैं, इसका एक और एग्जाम्पल देती हूँ। आशीष अभी ये वाला समझ लो, डॉग वाला बहुत इजी एग्जाम्पल था, वो वाला समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। पहले ये वाला समझ लो, डॉग वाला बहुत इजी था, वो वाला समझ में आ जाएगा आपको, एग्जाम्पल करेंगे तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब दूसरा एग्जाम्पल देती हूँ मैं आपको, यूनिट्स, टेंस, हंड्रेड्स। इसका कैसा बनेगा वेन डायग्राम? यूनिट्स, टेंस और हंड्रेड्स का कैसा बनेगा? रवि बोल रहा है सीसी मैम क्रिस्टल क्लियर। चलिए यूनिट, टेंस और हंड्रेड का कैसा बनेगा वेन डायग्राम बता दो मेरे को। अभय बोल रहा है सेम बनेगा जैसे पहले बनाए थे ना, ये वाला कौन सा, डे वीक और ईयर वाला। मैडम अगर आप मैथ्स, आपको बचपन की मैथ्स याद होगी तो यूनिट्स मिलकर के टेंस बनाते हैं। जब एक सिंगल डिजिट होता है तो उसको हम यूनिट बोलते हैं, जब दो होता है तो हम उसको टेंस बोलते हैं, और टेंस में एक जीरो होता है और हंड्रेड्स में दो जीरो होता है, ठीक है। तो जब दो जीरो होता है तो उसको हम हंड्रेड्स में बोलते हैं। मतलब जब तीन डिजिट्स होते हैं तो वो हंड्रेड्स में आ जाते हैं, दब, दब, जब दो नंबर्स होते हैं, दो डिजिट्स होते हैं तो उसको हम टेंस बोलते हैं। मेरा स्लिप ऑफ टंग बहुत होता है बट आप लोग समझ जाना, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर क्या होगा मैम, यूनिट्स मिलकर के टेंस बनाते हैं, तो ये जो ब्लू वाला है ये हो जाएगा यूनिट्स, यूनिट्स मिलकर के आपस में टेंस बनाते हैं तो ये हो जाएगा मैडम, लाइट चली गई, चलिए यूनिट्स मिलकर के आपस में टेंस बनाते हैं और टेंस मिलकर के आपस में हंड्रेड्स बनाते हैं, हंड्रेड्स। तो इसका भी ऐसा ही वेन डायग्राम बन जाएगा कि यूनिट का डायग्राम टेंस के अंदर आएगा और टेंस का डायग्राम हंड्रेड के अंदर आएगा। क्यों? क्योंकि मैम अगर एक बार ध्यान से देखो तो सारे यूनिट्स टेंस के अंदर आ जाएँगे बट सारे टेंस यूनिट्स के अंदर नहीं आएँगे। सिमिलरली सारे टेंस हंड्रेड्स के अंदर आ जाएँगे बट सारे हंड्रेड्स टेंस के अंदर नहीं आएँगे। I hope आप लोग को समझ में आ रहा है। तो ये बन जाएगा हमारा यूनिट्स, टेंस और हंड्रेड्स का डायग्राम। तो देखो यहाँ पर ये हो गया हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल। सेकंड एग्जाम्पल में यूनिट्स, टेंस और हंड्रेड्स का डायग्राम बन जाएगा ऐसा, ये यूनिट्स, ये टेंस और ये हंड्रेड्स। एग्जाम्पल नंबर थ्री करते हैं। एग्जाम्पल नंबर थ्री में आपको बोल रहा है तीन वर्ड्स हैं, एक है पेन और एक है पेंसिल और एक है स्टेशनरी।
एक है स्टेशनरी, एक है पेन, एक है पेंसिल और एक है स्टेशनरी। तो मैडम अगर आप मेरे को बोलो तो मैम पेन और पेंसिल के बीच में तो कोई रिलेशन नहीं है, पेन बिल्कुल अलग होता है, पेंसिल बिल्कुल अलग होता है, तो पेन और पेंसिल का डायग्राम तो अलग अलग बनेगा। तो अगर मैं आपको बोलूं ये बन गया पेन का सर्कल और ये बन गया पेंसिल का सर्कल, सेपरेट क्यों बना मैम? क्योंकि पेन और पेंसिल के बीच में कोई रिलेशन नहीं है मैम, पेन अलग होता है, पेंसिल अलग होता है, इसीलिए पेन का गोला अलग बन जाएगा, पेंसिल का गोला अलग बन जाएगा। अब तीसरा वाला देखते हैं, तीसरा वाला क्या है मैम? स्टेशनरी। स्टेशनरी तो एक ब्रॉड टर्म है, स्टेशनरी में तो सब कुछ आ जाता है, पेन, पेंसिल, रबड़, कटर, कॉपी, स्केल सब आ जाएगा। तो मैडम एक बात बताओ, पेन भी स्टेशनरी के अंदर आएगा, पेंसिल भी स्टेशनरी के अंदर आएगा, और स्टेशनरी के अंदर तो बाकी बहुत सारे आइटम आते हैं, तो स्टेशनरी का गोला बन जाएगा ऐसा। लाइट आ गई, वेरी गुड। स्टेशनरी का गोला बन जाएगा ऐसा, तो ये हो जाएगा हमारा मैम स्टेशनरी। क्यों? क्योंकि ये देखो स्टेशनरी में सब आ जाएगा, स्टेशनरी में पेन भी आ जाएगा, स्टेशनरी में पेंसिल भी आ जाएगा, और स्टेशनरी में वो सारे आइटम आ जाएंगे, स्टेशनरी में वो सारे आइटम आ जाएंगे जो पेन और पेंसिल नहीं है। तो ये वाला आइटम जो है स्टेशनरी का, ये ना ही पेन है और ना ही पेंसिल है, हो सकता है रबड़ होगा, हो सकता है कटर होगा, हो सकता है स्केल होगा, हो सकता है कुछ और होगा। तो ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला, ये वाला ब्राउन जो जिसको मैंने किया है, ये वाला पोर्शन वो पोर्शन है स्टेशनरी का जो ना ही पेन है और ना ही पेंसिल है, कोई और स्टेशनरी है। तो ये बन गया हमारा पेन, पेंसिल और स्टेशनरी का diagram. Crystal clear everybody, crystal clear. Manjeet बोल रहा है पहले स्टेशनरी लेके उसमें दो गोले करे तो इजी होगा। तो ये वाला आप लोग को हार्ड लगा जो मैंने समझाया कि पेन अलग होता है, पेंसिल अलग होता है, और पेन पेंसिल दोनों स्टेशनरी के अंदर आते हैं। I guess ये मेथड ज्यादा इजी है। आप लोग को कौन सा मेथड इजी लगेगा? मंजीत का मेथड इजी लगेगा क्या? जिसको कौन सा मेथड इजी लगेगा वो वाला मेथड फॉलो कर लेना। मेरे को ये वाला मेथड ज्यादा इजी लगता है। ठीक है, चलिए अब दूसरा मेथड फॉलो करते हैं, दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। Example number one done, example number two done और example number three done. Example number one two three done. Moving towards example number four which is saying sister mother and एक और क्या था, sister mother and women, sister mother women, sister mother women. तो इसका क्या बनेगा मैम, इसका क्या बनेगा जल्दी बता दो, बता दो मुझे। नैन्सी बोल रही है ज्वाइंट सर्कल बनेगा, रिकी बोल रहा है कंप्लीट रिलेशन है।
तो एक बात बताओ मेरे को मैम, वुमेन एक बॉर्डर, ब्रॉडर कैटेगरी है, वुमेन में सारी लेडीज आ जाएँगी, वुमेन में लड़कियाँ भी आ जाएँगी और लेडीज भी आ जाएँगी। वुमेन एक ब्रॉड कैटेगरी है जिसमें सब आ जाएँगे। तो मैम अगर मैं आपको पूछूँ सिस्टर और मदर का वुमेन के साथ क्या रिलेशन है, तो मैम सिस्टर और मदर का वुमेन के साथ कंप्लीट रिलेशन है। क्यों? क्योंकि सारी सिस्टर और सारी मदर वुमेन होती हैं। तो अगर मैं बोलूं तो वुमेन का एक बड़ा डब्बा बनना चाहिए, वुमेन का एक बड़ा सर्कल बनना चाहिए और उस सर्कल के अंदर आने चाहिए मदर भी और सिस्टर भी। और ऐसा हो सकता है मैम क्या? अब मेरे को बताओ कि सिस्टर और मदर के बीच में क्या कोई रिलेशन है? सिस्टर और मदर के बीच में इज देयर नो रिलेशन और सम रिलेशन और ऑल रिलेशन? सिस्टर और मदर के बीच में नो रिलेशन है कि सम रिलेशन है कि कंप्लीट रिलेशन है? जल्दी बताओ। मयूर इतना लेट क्यों आए आप? मयूर लेट क्यों हुआ?
हाँ बोलिए।
लेट क्यों हुआ?
मैम खेत में रहते
कहाँ गए थे?
खेत में।
खेत में काम करने।
हाँ।
ठीक, ठीक है, कल से टाइम पे आना, सात बजे आ जाना,
हाँ जी। ओके।
ठीक है?
ओके।
ठीक है, ओके। तो मैम अगर मैं आपसे पूछूँ, just a second, chat box में मुझे कई लोग आंसर बता रहे हैं, मंजीत बोल रहा है कल छुट्टी है। हाँ मंजीत कल छुट्टी है, खुश हो जाओ, कल छुट्टी है, ठीक है, ओके। बहुत लोग बोल रहे हैं, रिक्की बोल रहे हैं सम रिलेशन, सिद्धि बोल रही है सम रिलेशन, रवि, मंजीत, नैन्सी सब बोल रहे हैं सम रिलेशन होगा। Very good madam, some relation होगा। क्यों? क्योंकि ऐसा हो सकता है कि कुछ सिस्टर्स मदर हैं और ऐसा भी हो सकता है कि कुछ सिस्टर्स मदर नहीं है, ठीक है। जैसे आपकी मम्मी, आपकी मम्मी किसी न किसी की तो बहन है ना, तो ऐसा हो सकता है कई मदर की बहन, कई मदर बहन भी हैं और कई मदर बहन नहीं है। So there is some relation between sister and mother. तो सिस्टर और मदर का डायग्राम कैसा बनेगा मैम? अगर ये सिस्टर का बन गया तो मदर का बनेगा ऐसा, ये ग्रीन वाला हो गया मदर का, ये ब्लू वाला हो गया सिस्टर का, और ये रेड वाला हो गया पूरा का पूरा वुमेन का। तो मैडम पूरे वुमेन के अंदर आ जाएँगे हमारे सिस्टर और मदर, ठीक है। और ऐसा हो सकता है कि कुछ सिस्टर्स मदर नहीं है, तो देखो ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट ऐसी सिस्टर्स का पार्ट है जो मदर नहीं है, और ये वाला जो पार्ट है ये ऐसी मदर का पार्ट है जो सिस्टर नहीं है। मदर तो है, मम्मी तो है, लेकिन सिस्टर नहीं है, बहन नहीं है। और ये वाला जो पार्ट है ये ऐसी लेडीज का है जो माँ भी है और बहन भी है, मदर भी है और सिस्टर भी है। और ये हो गया हमारा पूरा वुमेन का। वुमेन में तो सब आ जाएंगे, चाहे वो मदर हो, चाहे वो बहन हो, चाहे वो चाची हो, चाहे वो ताई हो, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो मासी हो, सारी वुमेन के अंदर एक ब्रॉड कैटेगरी में सारी वुमेन आ जाएंगी। तो सिस्टर और मदर उसके अंदर आएंगे क्योंकि they are completely related to women. And sister और मदर के बीच में थोड़ा सा रिलेशन है, कंप्लीट रिलेशन नहीं है, थोड़ा सा रिलेशन है, इसलिए वो थोड़ा सा एक दूसरे को टच करेंगे। कुछ पार्ट ऐसा होगा जो दोनों के में कॉमन होगा। I hope this is crystal clear, I hope this is crystal clear. With this we are done with example number 4, which is women, sisters and mother. Moving towards next example which is students, boys and girls. Next example is students, boys and girls. चलो, crystal clear everybody? Okay, everybody saying crystal clear. Priyanshi बोल रही है मैम आपने करा दिया था। नैन्सी बोल रही है ज्वाइंट सर्कल बनेगा but with separate circle. Okay. Akanksha बोल रही है बॉयज और गर्ल्स में के में कोई रिलेशन नहीं है। Yes, the correct answer is, अभी हमने ऊपर वाला एग्जाम्पल दिया था क्या, जब मैंने हमारे क्लास के बच्चों में लड़कियों का और लड़कियों का एग्जाम्पल लिया था, तब मैंने बताया था कि मैम बॉयज का तो सेपरेट सर्कल बनेगा और मैम गर्ल्स का भी सेपरेट सर्कल बनेगा। क्यों? क्योंकि क्या ऐसा हो सकता है क्या कोई लड़का लड़की भी है कि कोई लड़की लड़का भी है? नहीं मैडम, लड़के अलग होते हैं, लड़कियां अलग होती हैं, तो बॉयज का सर्कल अलग बनेगा, गर्ल्स का सर्कल अलग बनेगा। लेकिन अगर मैं बात करूं स्टूडेंट्स की, तो स्टूडेंट्स ऐसा हो सकता है बॉयज भी हैं और गर्ल्स भी हैं, ठीक है। और ऐसा हो सकता है कि स्टूडेंट्स बॉयज गर्ल्स दोनों नहीं हैं। कैसे? क्या सिर्फ बॉयज गर्ल्स पढ़ सकते हैं, पढ़ाई कर सकते हैं? नहीं, अंकल आंटी लोग भी कर सकते हैं, और भी कोई लोग स्टूडेंट हो सकते हैं। तो student is a broader category जिसमें बॉयज भी आ जाएंगे, गर्ल्स भी आ जाएंगे और भी बहुत लोग आ जाएंगे। तो ये बन जाएगा हमारा स्टूडेंट्स का, ये बन जाएगा हमारा स्टूडेंट्स का सर्कल, जो कुछ कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो बॉयज भी होंगे, कुछ कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो गर्ल्स भी होंगे, और कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो ना बॉयज हैं ना गर्ल्स हैं, ठीक है। और अगर यहाँ देखा जाए तो ये वाला कॉमन पार्ट है जो बॉयज भी हैं और स्टूडेंट्स भी हैं, और ये वाले, ये वाले ऐसे बॉयज हैं जो स्टूडेंट्स नहीं हैं। कौन से? ये वाले बॉयज तो हैं पर स्टूडेंट नहीं है। क्या सारे लड़के स्टूडेंट होंगे? The answer is no. सब कोई थोड़ी पढ़ाई करते हैं, हो सकता है वो स्कूल में गया ही नहीं, वो पढ़ाई नहीं करता तो वो स्टूडेंट नहीं है। और ऐसा भी हो सकता है कुछ गर्ल्स स्टूडेंट नहीं है। तो बॉयज, स्टूडेंट्स और गर्ल्स का डायग्राम बन जाएगा ऐसा।
ठीक है, एक सर्कल बनेगा स्टूडेंट का। तो यहाँ पर मैम देखोगे तो गर्ल्स का सम रिलेशन है स्टूडेंट्स के साथ, बॉयज का सम रिलेशन है स्टूडेंट्स के साथ, लेकिन बॉयज और गर्ल्स का आपस में कोई रिलेशन नहीं है। इसलिए बॉयज का बॉयज का सेपरेट गोला बना है, गर्ल्स का सेपरेट गोला बना है, बॉयज और गर्ल्स के बीच में आपस में कोई रिलेशन नहीं है। इसलिए देखो बॉयज का गोला बिल्कुल टच भी नहीं कर रहा है गर्ल्स के गोले को, गर्ल्स का गोला अलग है, बॉयज का गोला अलग है। Crystal clear everybody, Kush and Ravi Singh crystal clear. चलिए मूविंग टुवर्ड्स नेक्स्ट एग्जांपल। ये हो गया हमारा example number five, example number five done. Moving towards example number six, which is students, athletes and boys, which is boys, students and athletes. इसका बताओ क्या होगा? अगर मैम प्रियांशी बोल रही है सेम बनेगा, नहीं प्रियांशी सेम नहीं बनेगा। यहां पर क्या होगा मैम, अगर आप देखो तो ऐसा हो सकता है कि कुछ बॉयज स्टूडेंट्स भी हैं और कुछ बॉयज एथलेट्स भी हैं। ऐसा हो सकता है कि कुछ स्टूडेंट्स बॉयज हैं और कुछ स्टूडेंट्स एथलेट्स हैं, और ऐसा भी हो सकता है कुछ एथलेट्स स्टूडेंट्स हैं, कुछ एथलेट्स बॉयज हैं। तो मैडम तीनों के बीच में थोड़ा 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 रिलेशन है। तो ये हमारा वो जो पिज्जा बर्गर पास्ता वाला एग्जाम्पल था ना, वैसा हो जाएगा। कैसा मैडम? इसका एग्जाम्पल हो जाएगा, अगर ये बॉयज का सर्कल बना हमारा तो ये बन जाएगा हमारा स्टूडेंट्स का, और ये बन जाएगा हमारा एथलेट्स का। ठीक है, कैसे मैडम? तीनों के बीच में थोड़ा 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 रिलेशन है। क्या कैसे मैडम? ऐसा हो सकता है कुछ बॉयज स्टूडेंट्स भी हैं और कुछ बॉयज एथलेट्स भी हैं, और ऐसा हो सकता है कुछ बॉयज दोनों नहीं है, तो हो गया। अब ऐसा हो सकता है कुछ स्टूडेंट्स बॉयज हैं और कुछ स्टूडेंट्स बॉयज नहीं हैं। ऐसा हो सकता है कुछ स्टूडेंट्स एथलेट्स हैं, कुछ स्टूडेंट्स एथलेट्स हैं, तो ये वाला कॉमन पार्ट हो जाएगा, और कुछ स्टूडेंट्स एथलेट्स नहीं है, ये वाला पार्ट। और ऐसा भी हो सकता है कुछ एथलेट्स स्टूडेंट्स हैं, तो ये वाला पार्ट, और कुछ एथलेट्स बॉयज हैं, तो ये वाला पार्ट। ठीक है, तो एथलेट्स ऐसा हो सकता है क्या स्टूडेंट बॉयज दोनों नहीं है? हाँ, ऐसा हो सकता है कि एथलेट स्टूडेंट भी नहीं है बॉयज भी नहीं है, तो ये वाला पार्ट आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ कुछ रिलेशन है। जैसे अपना पिज्जा बर्गर वाला एग्जांपल था ना कि कुछ बच्चों को हो सकता है सिर्फ पिज्जा पसंद है, कुछ बच्चों को पिज्जा बर्गर दोनों पसंद है, कुछ बच्चों को सिर्फ पिज्जा मोमोज पसंद है, और कुछ बच्चों को तीनों पसंद है। तो ये जो बीच वाला पार्ट है, कौन सा, ये वाला पार्ट, ये ऐसा पार्ट आ जाएगा जो बॉयज भी हैं, स्टूडेंट्स भी हैं और एथलेट्स भी हैं, जो तीनों हैं वो इसमें आ जाएंगे। तो जब तीनों तीनों डेटा के बीच में थोड़ा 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 रिलेशन होता है, सम रिलेशन होता है, तो उसको हम बोलते हैं कंप्लीट, सॉरी सम रिलेशन। और जब सम रिलेशन होता है तो तीनों एक दूसरे के सर्कल को थोड़ा थोड़ा ओवरलैप करेंगे, थोड़ा थोड़ा ओवरलैप करेंगे, और एक छोटी सी जगह होगी जिसमें तीनों सर्कल आपस में ओवरलैप करेंगे। Crystal clear everybody? Okay Nancy and Ravi Singh, crystal clear. Moving towards our next example, we are done with our example number 6। Moving towards our next example which is example number 7, lion, carnivorous and cow. Lion, carnivorous and cow. Tanay is saying all lions are carnivorous. Very good, Tanay, very good. Yes, all lions are carnivorous. तो मैम अगर मैं सिर्फ lions और carnivorous की बात करूं तो ma'am there is a complete relation. Complete relation मतलब सारे lion कार्निवोरस होते हैं। तो अगर ये ग्रीन वाला लायन है तो ये रेड वाला कार्निवोरस हो जाएगा। मैम कैसे? सारे लायन कार्निवोरस होते हैं, इसलिए लायन का सर्कल बन जाएगा कार्निवोरस के अंदर, which means lion is completely related to carnivorous. Lion का गोला कार्निवोरस वाले के गोले के अंदर बन जाएगा। और ऐसा हो सकता है कि कुछ कार्निवोरस ऐसे हैं जो लायन नहीं है। कैसे? टाइगर, स्नेक, ये लोग सब क्या है? ये लोग कार्निवोरस हैं, लेकिन ये लोग लायन तो नहीं है। तो ये वाला पार्ट हो जाएगा ऐसे कार्निवोरस का जो लायन नहीं है, और ये वाला पार्ट हो जाएगा ऐसे कार्निवोरस का जो लायन है। अब अगर अब हम बात करें काउ की, तो काउ क्या लायन से रिलेटेड है? The answer is no. Lion अलग होता है, काउ अलग होता है। और अगर मैं पूछूँ काउ का कार्निवोरस के साथ कोई रिलेशन है क्या? The answer is no. गाय हमारी माता है, गाय is a pet animal, guy is not carnivorous. Carnivorous मतलब मांस खाने वाले जानवर, गाय इज नॉट कार्निवोरस। सो गाय का कार्निवोरस से भी कोई रिलेशन नहीं है और लायन से भी कोई रिलेशन नहीं है। मतलब काउ का सर्कल लायन के पास भी नहीं डगमगाएगा, कार्निवोरस के पास भी नहीं डगमगाएगा। लायन का, सॉरी, काउ का लायन और कार्निवोरस के साथ कोई रिलेशन नहीं है। और जब कोई रिलेशन नहीं होता है ना मैम, तब हम एक सेपरेट सर्कल बनाते हैं। तो ये बन जाएगा हमारा काउ का सर्कल। तो कार, काउ, लायन और कार्निवोरस का वेन डायग्राम बनेगा ऐसा। कैसे? काउ का इन दोनों के साथ कोई रिलेशन नहीं है, इसलिए काउ का अपने आप में एक पूरा अलग गोला बनेगा और lion is completely related to carnivorous, इसलिए लायन का गोला कार्निवोरस के गोले के अंदर बनेगा। I hope everybody is crystal clear. चलिए moving towards our next example. We are done with our example number 7। Moving towards next example, dog, animal, flesh eater. Dog, animal, flesh, flesh eater. Flesh eater मतलब वही मांस खाने वाले, फ्लैश ईटर। चलो बता दो इसका क्या होगा।
एक बात बताओ मैम, दो दो के बीच में देखो, प्रियांशी बोल रही है मैम तीन मिनट बचा है, ठीक है प्रियांशी मैं देख रही हूँ टाइम, मुझे पता है तीन मिनट बचा है, ठीक है। चलो यहाँ बस क्या हो जाएगा मैम, डॉग और एनिमल के बीच में क्या रिलेशन है? डॉग, क्या सारे कुत्ते जानवर होते हैं? द आंसर इज यस, सारे कुत्ते जानवर होते हैं। तो dog is completely related to animal, dog is animal, dog एक जानवर है, कुत्ता एक जानवर है, तो सारे डॉग जानवर हैं। तो यहाँ क्या हो जाएगा, अगर ये डॉग का गोला बनेगा तो ये मैडम एनिमल का गोला बन जाएगा, ठीक है, ठीक है, ये बन जाएगा एनिमल का गोला बन जाएगा। क्यों? क्योंकि सारे डॉग एनिमल होते हैं, which means dog is completely related to animal. अब आगे मैडम फ्लैश ईटर, ऐसा हो सकता है कुछ जानवर फ्लैश ईटर हैं और ऐसा हो सकता है कुछ जानवर फ्लैश ईटर नहीं है। सिमिलरली ऐसा हो सकता है कि कुछ डॉग्स फ्लैश ईटर्स हैं और कुछ डॉग फ्लैश ईटर नहीं है। अब ऐसे मत बोलना सारे डॉग फ्लैश ईटर होते हैं या सारे डॉग फ्लैश ईटर नहीं होते हैं। द आंसर इज, जैसे कई लोग आप लोग पेट डॉग घर में पालते हो तो उनको आप जैसी हैबिट देते हो, जो खिलाते हो पेडिग्री वगैरह जो वही खाते हैं, वो मांस वास नहीं खाते हैं, तो वो वाले डॉग्स जो होते हैं वो फ्लैश ईटर्स नहीं होते हैं। लेकिन कई ऐसे जंगली डॉग्स भी होते हैं जो फ्लैश खाते हैं। तो ऐसा हो सकता है कुछ डॉग्स फ्लैश ईटर हैं और कुछ डॉग फ्लैश ईटर नहीं है। सिमिलरली विथ एनिमल, ऐसा हो सकता है कुछ एनिमल फ्लैश ईटर हैं और कुछ एनिमल फ्लैश ईटर नहीं है। जैसे काऊ, काऊ एक एनिमल है लेकिन वो फ्लैश ईटर नहीं है, और लायन, लायन एक एनिमल है लेकिन वो फ्लैश ईटर है। तो अगर मैं बोलूं फ्लैश ईटर का डायग्राम कैसा बनेगा, तो मैम फ्लैश ईटर का डायग्राम बनेगा कुछ ऐसा, ये बन जाएगा हमारा फ्लैश ईटर। कैसे मैम? फ्लैश ईटर के साथ, फ्लैश ईटर का डॉग के साथ भी ओनली सम रिलेशन है और एनिमल के साथ भी ओनली सम रिलेशन है, ठीक है। तो सारे फ्लैश ईटर जरूरी नहीं है एनिमल ही होंगे और सारे एनिमल जरूरी नहीं है कि फ्लैश ईटर ही होंगे। इसीलिए एनिमल और फ्लैश ईटर के बीच में भी सम रिलेशन है और डॉग और फ्लैश ईटर के बीच में भी सम रिलेशन है। सतीश आप अभी ज्वाइन किए हो, हमारी क्लास खत्म होने वाली है, इतना लेट क्यों हुआ सतीश? लेट क्यों हुआ बोलिए? नहीं बोलेंगे। ये वाला समझ में आया सबको कि डॉग, एनिमल और फ्लैश ईटर का डायग्राम ऐसा बनेगा। Crystal clear everybody? Simran Singh ma'am ये रिपीट कर दो एक बार। देखो सिमरन, सारे डॉग एनिमल होते हैं, which means dog is completely related to animal, तो डॉग का गोला एनिमल के गोले के अंदर बन जाएगा। और फ्लैश ईटर का सम रिलेशन है डॉग के साथ और सम रिलेशन है एनिमल के साथ, इसीलिए हम इसको थोड़ा थोड़ा टच किए हैं, पूरा नहीं। थोड़े फ्लैश ईटर ऐसे हैं जो डॉग भी हैं और थोड़े फ्लैश ईटर ऐसे हैं जो एनिमल भी हैं। इसीलिए there is some relation between flesh eater and dog, there is some relation between flesh eater and animal, इसीलिए इसका वेन डायग्राम बन गया ऐसा। Everybody crystal clear, everybody crystal clear. Priyanshi बोल रही है पिज्जा पास्ता की तरह है। नहीं नहीं प्रियांशी, पिज्जा पास्ता में दो डेटा थे, यहाँ तीन डेटा हैं, डॉग, एनिमल और flesh eater. Okay, everybody is crystal clear. With this we are done with our example number 8, last example of this chapter. Last example है ma'am dog, flesh eater and cow. तो लास्ट एग्जाम्पल है हमारा dog, flesh eater and cow. तो एक बार काउ को छोड़ दो, मेरे को बताओ डॉग और फ्लैश ईटर के बीच में कंप्लीट रिलेशन है कि थोड़ा रिलेशन है कि कुछ भी रिलेशन नहीं है? मेरे को बताओ डॉग और फ्लैश ईटर के बीच में सम रिलेशन है? थोड़ा बोल रहा है मंजीत बोल रहा है, निधि बोल रही है some relation, very good, Sudhir बोल रहा है some relation. Okay, there is some relation between dog and flesh eater. मतलब कुछ डॉग ऐसे हो सकता है जो फ्लैश ईटर है और कुछ डॉग ऐसे भी हो सकता है जो फ्लैश ईटर नहीं है। तो अगर मैं बोलूं कि डॉग का अगर सर्कल ऐसा बनेगा तो फ्लैश ईटर का सर्कल बन जाएगा ऐसा, ये बन गया फ्लैश ईटर और ये बन गया डॉग। ठीक है, क्यों? क्योंकि मैम डॉग और फ्लैश ईटर के बीच में सम रिलेशन है, ऐसा कुछ कॉमन वाला पार्ट होगा और कुछ ऐसे अलग डॉग वाला होगा और कुछ ऐसे अलग फ्लैश ईटर वाला होगा, बराबर। अब आगे मैडम आगे, काऊ, काऊ का क्या फ्लैश ईटर के साथ कोई रिलेशन है? The answer is no. Cow कभी भी फ्लैश नहीं खाती है, cow is not a flesh eater. Cow का डॉग के साथ कोई रिलेशन है? नहीं मैडम, कुत्ता अलग होता है, गाय अलग होती है, तो डॉग अलग होता है, काऊ अलग होता है। विच मीन्स काऊ का ना फ्लैश ईटर के साथ कोई रिलेशन है और ना ही डॉग के साथ कोई रिलेशन है। मतलब काऊ का अपने आप में एक अलग गोला बन जाएगा, तो ये बन जाएगा हमारा काऊ का गोला। तो ये बन गया आपका वेन डायग्राम। आई होप आप लोग को समझ में आ रहा है कि वेन डायग्राम किस तरह से बनाया जाता है। सबको क्रिस्टल क्लियर? सबको क्रिस्टल क्लियर? ठीक है, okay, very good, crystal clear everybody. With this we are done with all the examples. Example number 9 done. चलिए एक दो क्वेश्चन कर लेते हैं इसके प्रैक्टिस क्वेश्चन, एक दो प्रैक्टिस क्वेश्चन कर लेते हैं, उसके बाद आप लोग को बाकी के क्वेश्चन होमवर्क। पहला प्रैक्टिस क्वेश्चन, पहला प्रैक्टिस क्वेश्चन आप लोग को वेन डायग्राम बताना है, कौन सा सही वेन डायग्राम है। तो which of the following diagram collect correctly represent lion, lion, elephant and animals. आपको लायन, एलिफेंट और एनिमल का वेन डायग्राम बनाना है और आपको बताना है कि ए बी सी डी में से कौन सा सही डायग्राम है। ए बी सी डी में से कौन सा सही डायग्राम है बनेगा लायन, एलिफेंट और, और एनिमल का। लायन, एलिफेंट और एनिमल का कौन सा ऑप्शन? अरे बाप रे, सब कोई ए बोल रहे हैं, एवरीबॉडी, एक भी जन कोई दूसरा आंसर नहीं दिया, सब एक दूसरे का देखा देखी तो नहीं दे रहे हो ना आंसर, अपना अपना दिमाग लगा के दे रहे हो ना।
हाँ वेरी गुड। चलिए सब बोल रहे हैं करेक्ट आंसर होगा A. Very good, the correct answer is A. क्यों, कैसे आएगा मैम, एकदम ध्यान से देखना। लायन अलग जानवर होता है, एलिफेंट, एलिफेंट अलग जानवर होता है। क्या कोई ऐसा हाथी होता है जो शेर भी है, या फिर क्या कोई ऐसा शेर होता है जो हाथी भी है? The answer is no. Madam कैसी बात कर रहे हो, शेर अलग होता है, हाथी अलग होता है, तो शेर का गोला अलग बन जाएगा, हाथी का गोला अलग बन जाएगा। और जानवर, मैडम जानवर में तो सब आ जाते हैं, जानवर में तो शेर भी आ जाएगा, जानवर में तो हाथी भी आ जाएगा, जानवर में तो टाइगर, स्नेक सब आ जाएँगे। तो जानवर का गोला बन जाएगा ऐसा, ये बन जाएगा हमारा एनिमल का ब्रॉडर कैटेगरी। तो ये हो गया हमारा एनिमल, ये हो गया लायन और ये हो गया elephant. I hope everybody is crystal clear with this question. The correct option is ma'am option number A. With this we are done with question number 1। Okay, crystal clear everybody. Nidhi, Kush, सबको क्रिस्टल क्लियर हो गया। चलिए moving towards next question, question number 2 आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। Which of the following diagram correctly shows the relation between potato, food, vegetable. Potato आलू, फूड मतलब खाना और वेजिटेबल मतलब सब्जियाँ। तो मेरे को बताओ पोटैटो, फूड और वेजिटेबल के बीच में क्या रिलेशन होगा? इन चारों में से कौन सा सही डायग्राम है इसका? ओके, बहुत लोग बोल रहे हैं मैम ए, बहुत लोग बोल रहे हैं ए, कुछ लोग बोल रहे हैं सी। इसमें दो आंसर आ रहे हैं। अच्छा बी भी आ गया, विपिन और रिक्की बी बोल रहे हैं। ओके, कुछ लोग बोल रहे हैं ए, कुछ लोग बोल रहे हैं बी और कुछ लोग बोल रहे हैं सी। चलिए देखते हैं क्या होगा। चलिए देखते हैं इसका, मैं बताती हूँ। सबसे पहले करेक्ट आंसर दिया है डेविल जी। कौन है? हमारी क्लास खत्म होने वाली है, आप अभी ज्वाइन कर रहे हैं, ठीक है। सबसे पहले करेक्ट आंसर दिया है प्रियांशी ने और आर्या ने। The correct answer is C, then Shikha ने, sorry the correct answer is A, sorry the correct answer is A, correct answer A है। तो सबसे पहले करेक्ट आंसर दिया है अंकुश ने, देन रिया ने, देन निधि, आर्या, सॉरी अंकुश, सबने करेक्ट आंसर दिया है। The correct answer is A. कैसे मैडम? अगर मैं बोलूं कि फूड एक ब्रॉडर कैटेगरी है, खाना, क्या सारी सब्जियाँ खाना होती हैं? द आंसर इज यस, सारी सब्जी खाने की होती है ना मैडम। तो सब्जी का डायग्राम बन जाएगा ऐसा, वेजिटेबल इसके अंदर आ जाएगा। क्यों मैडम वेजिटेबल का डायग्राम फूड के अंदर क्यों बनेगा? क्योंकि फूड तो एक ब्रॉडर कैटेगरी है ना। फूड में तो मतलब जो भी खाने का होता है, जो भी खाने का होता है सब फूड में आ जाएगा, चाहे वो सब्जी हो, चाहे वो फ्रूट हो, चाहे वो पीने का हो, कुछ पानी हो, चाय हो, कोई भी चीज हो मैम, वो सब फूड में आ जाएँगी। और Vegetable is a type of food. Vegetable भी एक खाने की चीज है, इसीलिए वेजिटेबल फूड के अंदर आ जाएगा। और मैम पोटैटो क्या है? पोटैटो एक तरह का वेजिटेबल है, इसीलिए पोटैटो आ जाएगा वेजिटेबल के अंदर। So this is your potato. तो आपका वेन डायग्राम बन जाएगा पोटैटो। सारे पोटैटो सब्जियां होती है क्या? The answer is yes, potato is your vegetable. तो सारे पोटैटो वेजिटेबल होते हैं, बट सारे वो वेजिटेबल पोटैटो नहीं होते हैं। क्यों? वेजिटेबल तो दूसरे भी होते हैं ना, जैसे, जैसे लौकी, जैसे भिंडी, जैसे, जैसे कद्दू, जो भी सब्जियां, ठीक है। तो सारे पोटैटो वेजिटेबल होते हैं, बट सारे वेजिटेबल पोटैटो नहीं होते हैं। अब क्या सारे वेजिटेबल खाने का चीज होती है? जी हाँ, सारी सब्जियां खाने की चीज होती हैं, बट क्या सारे खाने वाली चीज सब्जियां होती है? नहीं मैडम, खाने की चीज और भी होती है सब्जियां को छोड़ के, जैसे फल, मैंगो सब्जी नहीं है, वो फल है, लेकिन खाने की चीज है। इसीलिए ma'am potato is completely related to vegetable, vegetable is completely related to food. इसीलिए इसका गोला बनेगा एक के अंदर दूसरे के अंदर दूसरा, पोटैटो सबसे अंदर बनेगा और उसके बाहर वेजिटेबल, उसके बाहर food. Everybody crystal clear with this? Everybody crystal clear? Okay okay, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। Option number two, option question number two done. Three four five homework दे दे क्या? थ्री फोर फाइव होमवर्क दे दे क्या? तीन क्वेश्चन और बचे हैं इसके। थ्री फोर फाइव, हाँ ठीक है, चलो चलो। Question number three is your homework, question number four is your homework and question number five is your homework. जिन लोगों के पास ये पीडीएफ नहीं है कृपया ग्रुप में टेक्स्ट करो या मेरे को टेक्स्ट करो, आप लोग को पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। तो question number three four five of logical Venn diagram is your question. इस तरीके से हमारा ये चैप्टर होता है मैम कंप्लीट। कल की क्लास में हम स्टार्ट करेंगे हमारा नया chapter which is, which is syllogism. कल की क्लास में हम स्टार्ट करेंगे मैम syllogism. और एक बात बता दूं मैडम और सर लोग सुन के जाओ, एक बात सुन के जाओ, logical venn diagram यहाँ आपका पीछा नहीं छोड़ रहा है। क्यों? क्योंकि syllogism के जो क्वेश्चन बनेंगे ना वो logical venn diagram के बेसिस पे बनेंगे। तो logical venn diagram में जो आपने कंसेप्ट सीखे, इतना दिमाग लगा करके, पिज्जा पास्ता का दिमाग लगा करके जो कंसेप्ट सीखे, वो कंसेप्ट यहाँ syllogism में काम आएंगे, क्योंकि syllogism के क्वेश्चन वेन डायग्राम बना करके हम सॉल्व करते हैं, ठीक है। चलिए तो कल की क्लास में हम स्टार्ट करेंगे हमारा टॉपिक नंबर ट्वेल्व। कल की क्लास नहीं, सॉरी मंडे की क्लास में, क्योंकि सैटरडे संडे हमारा छुट्टी है। तो अब हम मिलते हैं मंडे को। मंडे की क्लास में हम करेंगे हमारा टॉपिक नंबर ट्वेल्व स्टार्ट। तब तक सब कोई, जितने लोग ये क्लास अटेंड करते हैं, पूरे चालीस बच्चे, पूरे चालीस पचास बच्चे, पूरे पचास बच्चे ये question number three four five homework करके मुझे भेजेंगे, ठीक है।
ठीक है, अब है बोल रहे हैं मैम आप डिजिटल आर्ट करते हो, इतना अच्छा है क्या मेरा आर्ट? ये देखो कितना सुंदर बनाया है मैंने, इतना सुंदर कोई बना सकता है क्या सर्कल? बोलो नहीं मैम नहीं बना सकते। <laughs> बोलना पड़ेगा ऐसा, ठीक है। चलो आज की क्लास यहाँ एंड करते हैं।
मैम कल आपका इंस्टा पेज देखा था।
अच्छा इंस्टा पेज देखा था, एक सेकेंड एक सेकेंड, आज की क्लास यहाँ एंड करते हैं। आज की क्लास में हमने logical venn diagram कंप्लीट कर लिया और कल की क्लास में मतलब मंडे की क्लास में हम स्टार्ट करेंगे syllogism, और आई होप सैटरडे संडे में मैं सारा बैकअप कंप्लीट कर दूंगी, तो आप लोगों को जितने भी पेंडिंग बैकअप्स हैं वो सब इस वीकेंड मिल जाएंगे। ओके, सो आज की क्लास एंड करते हैं। अगर इसके बाद भी आप लोगों को कोई डाउट बचा है या कुछ नहीं समझ में आ रहा है या कोई कंसेप्ट नहीं समझ में आया तो you can ask me over WhatsApp, I will clarify your doubts. With this we are ending our today's session. Take care, bye bye.